वीडियो शुरू करने के पहले एक बहुत महत्वपूर्ण अनाउंसमेंट, हमने भी हमारा एक व्हाट्सएप चैनल शुरू किया है जहां पर हम आपसे कई अपडेट्स शेयर करते रहेंगे हमारे चैनल और देश के इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड। तो हमारे व्हाट्सएप चैनल को आप डिस्क्रिप्शन और कमेंट में दिए गए लिंक के जरिए ज्वाइन जरूर कर सकते हैं। और शुरू करते हैं वीडियो। मैंने करीब दो साल पहले एक वीडियो बनाया था जहां मैंने आपको Mumbai के पूर्वी तट में प्लान किए गए mumbai eastern waterfront project के बारे में सूचित किया था। उस वक्त ये प्रोजेक्ट सुर्खियों में था और गवर्नमेंट इस प्रोजेक्ट को लेकर बहुत कॉन्फिडेंट थी और इसके साथ इसको अनाउंस किया गया था। पर अनाउंसमेंट के कई महीनों बाद ये मेगा प्रोजेक्ट ठंडे बस्ते में पड़ गया और गवर्नमेंट इस प्रोजेक्ट के ऊपर कोई ठोस पॉइंट्स लेते हुए नजर नहीं आई। ऐसा लग रहा था कि ये प्रोजेक्ट सिर्फ एक प्लान बनकर रह जाएगा। पर अब रिसेंटली ऐसी कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर ट्रांसफॉर्मेशन हुई है Mumbai के आसपास में, जिसके कारण सरकार का इस प्रोजेक्ट के अंदर का इंटरेस्ट फिर से बढ़ गया है। और आज हम इन्हीं ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में जानेंगे और साथ में मेगा प्रोजेक्ट के फ्यूचर को भी समझेंगे। पर आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें। Mumbai के ईस्टर्न कोस्ट में ये जो इतनी बड़ी पोर्ट ट्रस्ट की जमीन पड़ी है उसे रीडेवलप करने का प्लान रखा गया है और इस प्रोजेक्ट को अंजाम देने का एक वैलिड कारण भी मिल गया है। वो कारण पहले समझते हैं। पहला है MTHL या Mumbai trans harbour link. Mumbai trans harbour link या Shri Atal Bihari Vajpayee trans harbour link एक ऐसा अंडर कंस्ट्रक्शन 28.8 किलोमीटर लंबा six lane access control expressway है जो कि Mumbai के सैटेलाइट सिटी Navi Mumbai को जोड़ने वाला है। ये ब्रिज ऑलमोस्ट पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया है, बहुत कम काम इसके अंदर बचे हुए हैं और प्रॉबेबली इस साल के अंत तक ये पब्लिक के लिए खुल जाएगा और ज़्यादा महीने इसके लिए बचे नहीं है। गौर देने वाली बात यह है कि MTHL bridge Mumbai के ईस्टर्न कोस्ट में स्टार्ट होता है और यहीं पर Mumbai के ईस्टर्न वाटरफ्रंट में ये जो प्रोजेक्ट की हम बात कर रहे हैं डेवलपमेंट की, वो भी प्लान की गई है। तो इसीलिए MTHL bridge के स्टार्टिंग पॉइंट का ये हिस्सा जो आएगा फ्यूचर में वो एक प्राइम रीजन में कन्वर्ट होने वाला है, क्योंकि इस रीजन से पूरी Mumbai की कनेक्टिविटी और Mumbai के बाहर जाने की कनेक्टिविटी और अंदर आने की कनेक्टिविटी ये सब बेहतर बनेगी। लेकिन सिर्फ यही नहीं, ये जहां पर ब्रिज एंड होता है ईस्टर्न Mumbai में, वहां से आगे सेवरी वर्ली एलिवेटेड कॉरिडोर भी बन रहा है और इसका भी कंस्ट्रक्शन काफी आगे बढ़ चुका है, जिसकी वजह से ये जो रीजन बनेगा ये Mumbai के पूरे भाग, वेस्टर्न Mumbai यानी जो मरीन ड्राइव या साउथ Mumbai का एरिया है वो, इसके अलावा Navi Mumbai, इन सबसे बहुत अच्छे से कनेक्ट हो जाएगा प्रॉपर एलिवेटेड एक्सप्रेसवे के जरिए, जिसकी वजह से ये रीजन जो पहले काइंड ऑफ डिस्कनेक्टेड था और ईस्टर्न फ्रीवे छोड़ के यहाँ पर कोई कनेक्शन नहीं था, वो one of the most important areas बन जाएगा और इसके लिए यहाँ पे डेवलपमेंट की पॉसिबिलिटी ज्यादा बढ़ेगी। लेकिन इसके साथ साथ एक और बड़ा फैक्टर है, वो है growth of NMIA and Naina. NMIA या Navi Mumbai International Airport और Naina यानी Navi Mumbai airport influence notified area. MTHL का ये ब्रिज जहां पर Navi Mumbai में जाकर लैंड होता है वह एग्जैक्टली पास में बन रहा है Navi Mumbai International Airport, जिसका काम भी काफी ज्यादा तेजी से आगे बढ़ रहा है। इस ब्रिज को काइंड ऑफ स्पेसिफिकली एयरपोर्ट के लिए भी बनाया गया था, ऐसा भी हम बोल सकते हैं। लेकिन सिर्फ बात ये नहीं है, आने वाले साल यानी 2024 में ही प्लेन्स यहाँ से टेक ऑफ करने का काम शुरू कर सकते हैं एटलीस्ट ट्रायल बेसिस पे, और इसीलिए जो ये ब्रिज है इसके अंदर से जाने वाला ट्रैफिक स्टार्टिंग में ही ज्यादा होगा। At the same time Navi Mumbai के इस इंटरनेशनल एयरपोर्ट के पास में Naina, ये स्मार्ट सिटी ना सिर्फ प्लान की गई है लेकिन अप्रूव हो गई है और इसका डेवलपमेंट शुरू हो गया है, जहाँ पर जो नेसेसरी यूटिलिटीज होती है, बिजली, पानी, रोड्स, इसके ऊपर काम शुरू हो गया है। Naina एक ग्रीनफील्ड प्लान सिटी है जो कि बहुत ज़्यादा फोकस करेगी new age high margin industries को डेवलप करने के लिए, और इसीलिए ये जो ब्रिज के एरियाज है मुंबई के दूसरी तरफ में, ये बहुत ज़्यादा लोगों के लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करेगी। यहाँ पे पैसा आएगा, यहाँ पे डेवलपमेंट होगा, लोग ट्रैवल करेंगे, पोर्ट यहाँ पे होने की वजह से लॉजिस्टिक्स तो यहाँ पे होगा ही, और साथ साथ यहाँ पर बेसिकली जो ओवरऑल ह्यूमन मूवमेंट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और ये high value high income movement हुई। अब ये चीज़ें जब नहीं थी तो यहाँ पर ये जो लैंड है ईस्ट कोस्ट का, इसको इग्नोर किया गया था। यहाँ पर जो मुंबई पोर्ट ट्रस्ट है वो port, logistics, warehousing, ship breaking जैसी जुड़ी हुई एक्टिविटीज होती थी, लेकिन यहाँ पर अब क्योंकि ये चीज़ें शिफ्ट होने वाली है इस ब्रिज के कारण, तो ये लैंड अलग तरीके से यूज किया जाएगा। ये लैंड ओल्ड मुंबई का पार्ट था जहाँ आपको ब्रिटिश टाइम्स के बिल्डिंग्स भी मिल जाएंगे, तो इसलिए रियल एस्टेट भी ज़्यादा यहाँ पे डेवलप नहीं थी, काइंड ऑफ ये एक बैकवर्ड एरिया था। एक्सेसिबिलिटी के बारे में मैंने बात वैसे भी पहले की, और इसलिए कई टूरिज्म और कमर्शियल एक्टिविटीज की सुविधा यहाँ पर नहीं मिल पाई। लेकिन अभी क्योंकि चीज़ें मौके के हिसाब से बन रही है, तो मुंबई के पास में एक अंतिम अवसर है कि माइंडलेस डेवलपमेंट से बचकर एक प्लान वेल राउंडेड स्पेस को अपने मौके के साथ में वो बना सकते हैं, जहाँ पर समाज के विभिन्न आर्थिक वर्ग के लोगों को स्वागत यहाँ पे किया जा सकता है। और अब समझते हैं इस प्रोजेक्ट के अंदर एक्चुअल में डेवलप होगा क्या। इस प्रोजेक्ट में काफी चीजें डेवलप होने वाली है, क्योंकि बीते गए कुछ सालों में मुंबई की जनसंख्या बड़ी तेजी से बढ़ी है, जिसके कारण जो आवश्यक इंफ्रा है वो किसी भी Mega City के लिए जितना बनना चाहिए वो नहीं बन पाया, लेकिन यहाँ पर उसका चांस है। इसलिए जो वाटरफ्रंट स्पेस बनेगा वहाँ पर lung space, marina, sea front walkways, promenades, water sports, plazas, floating restaurants, public transportation के लिए अलग अलग facilities, roads, water, metro, rail, parking places, cycling tracks, entertainment hubs, heritage tourism places, theatres, convention centres, maritime museums, इनको भी डेवलप किया जाएगा। साल 2016 में Ahmedabad based HCP design planning and management firm ने मुंबई पोर्ट ट्रस्ट की इस जमीन के लिए Mumbai port trust complex master plan बनाकर रखा है और अभी इसके ऊपर ही बात चल रही है। अगर हम वर्तमान में बात को समझे तो जो ऑफिशियल स्टेटस इस प्रोजेक्ट का है वहां पर MMRDA के commissioner मिस्टर Sanjay Mukherjee के अनुसार MMRDA ने इस harbour सिटी के अक्रॉस 350 sq km of settlement को डेवलप करने के लिए प्रपोजल सामने लिया है। यानी कि ये जो जमीन है पोर्ट ट्रस्ट की, 350 sq km, जो कि एक ऑलमोस्ट पूरे शहर जितना बड़ा एरिया होता है, उसको डेवलप करने की बात यहाँ पर की गई है। यानी मुंबई शहर के अंदर एक पूरी की पूरी न्यू प्लान सिटी भी आप इसे कह सकते हो। उन्होंने ये भी कहा है कि मुंबई का साइज जो है वो 600 sq km का है और Navi Mumbai का साइज जो है वो 344 sq km का है, जो Cidco द्वारा प्लान सिटी की गई है, और Naina city जो बन रही है वो 370 sq km की है। इन सबके बीच में अगर एक 350 sq km का town बनता है तो आप समझ सकते हो कि उसका महत्व कितना बड़ा होगा। और Navi Mumbai कोई छोटा शहर नहीं है, ये देश के टॉप 15 इकोनॉमिकली पावरफुल सिटीज के अंदर आती है और मिलियंस की जनसंख्या यहाँ पर है, तो यहाँ पर आप समझ सकते हो कि ये छोटा साइज नहीं है। इस town के मास्टर प्लान में एक इंटरनेशनल क्रूज टर्मिनल को भी इंक्लूड किया गया है। एलिफेंटा केव्स तक रोपवेज बनाने का प्लान भी रखा गया है। इनमें मुंबई आई नाम का एक फेरिस व्हील प्रोजेक्ट भी है, लेकिन ये प्रोजेक्ट थोड़ा भी इधर उधर चल रहा है, जिसको सिर्फ बांद्रा रिक्लेमेशन फिर मलाबार हिल ऐसे शिफ्ट करने की बात चल रही है। हालांकि इनिशियल प्लान इसको यहाँ पर बनाने का था, तो मे बी एक बनेगा या फिर दो मुंबई में बन जाएंगे। तो अगर न्यू प्रोजेक्ट का ग्राउंड वर्क के बारे में बात करें तो प्रोबेबिलिटी है कि जल्दी ये शुरू होगा। mumbai eye project probably इनमें से पहला होगा, जबकि क्रूज टर्मिनल की बात करें तो ये ऑलरेडी अंडर कंस्ट्रक्शन है और अच्छे खासे स्पीड से अपना काम आगे बढ़ा रहा है और ये क्रूज टर्मिनल कुछ ही सालों में अपनी पैसेंजर सर्विसेज लोगों को देगा। ऑलरेडी यहाँ पे कुछ क्रूजेस आती भी है। मुंबई के वेस्टर्न कोस्ट को टूरिस्टिक बनाने के लिए रिक्लेमेशन का काम चल रहा है या कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए कोस्टल रोड प्रोजेक्ट शुरू है, जबकि दूसरी तरफ ईस्टर्न कोस्ट में एक नए town को ही पूरी तरीके से बसाने की बात चल रही है। यह कहना गलत नहीं होगा कि आने वाले सालों में अगर चीज़ें सही से एग्जीक्यूट की जाती है तो मुंबई की जो कोस्टल रीजन्स है, चाहे वो ईस्टर्न हो या वेस्टर्न हो, वो दोनों तरफ में इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पर खरे उतरने वाले रीजन्स बनेंगे, जहाँ पर एक बहुत बड़े इनकम को तो ये लाएंगे ही, लेकिन साथ साथ मुंबई शहर के डेवलपमेंट को और आगे पुश करेंगे। हालांकि ये सवाल भी है कि क्या इन चीज़ों को सही से एग्जीक्यूट किया जाएगा और ये पूरे के पूरे शहर बनाने के प्रोजेक्ट्स है, यानी ये डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म पे होगा। तो उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द यहाँ पर हमें काम भी शुरू होते हुए नजर आएंगे और एक्चुअल ग्राउंड वर्क भी। आपको इसके बारे में क्या लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और मिलेंगे अगले वीडियो में।